My name is Anuj Kumar और इस वीडियो के थ्रू मैं ये बताने जा रहा हूँ जो मैंने एक्शंस किए। मैंने बहुत अच्छा लड़का था यार। I was a good boy. ये वीडियो आपको मेरे एक्शंस के बाद मिलेगी तो पूरी वीडियो देखना, लास्ट तक देखना, तभी आपको पता चल पाएगा कि मेरे एक्शन जस्टिफाई थे या नहीं थे।
हर वो इंसान जो कभी ना कभी किसी से सच्चा प्यार करता है, न केवल साथ जीने मरने की कस्में खाता है, बल्कि सात जन्मों के सपने भी बुन लेता है। लेकिन हर प्यार अपने सुखद अंजाम तक पहुँच सके, ऐसा ज़रूरी तो नहीं। कुछ प्यार का अंत इतना भयानक तरीके से होता है कि किसी की भी सुनकर रूह कांप उठे। और आज Crime Adda के इस नए एपिसोड में क्राइम के जिस सफ़र की सच्ची घटना मैं आप सभी को सुनाने जा रही हूँ, इसमें भी कुछ ऐसा ही हुआ था। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपकी दोस्त दिव्या और आप सभी से अनुरोध रिक्वेस्ट करती हूँ कि इस कहानी को सुनने के बाद आप सभी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि क्या इस प्यार का यही अंजाम होना चाहिए था। नोएडा के shiv nadar university में पढ़ने वाले दो छात्र एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। प्यार इतना गहरा हो जाता है कि साथ जीने मरने की कस्में तक खा लेते हैं। मगर तभी 18 मई 2023 के दिन लड़का सरेआम लड़की को गोली मारकर छलनी कर देता है और कुछ ही मिनटों के बाद लड़के का भी भयानक अंजाम होता है। इस घटना के बाद हर किसी के जहन में सिर्फ़ एक ही सवाल घूम रहा था कि आखिर इन दोनों के बीच ऐसा क्या हो गया कि प्यार से शुरू हुआ ये रिश्ता खूनी अंजाम तक पहुँच गया। आखिर ये लड़का यूनिवर्सिटी के अंदर पिस्टल लेकर जाने में कामयाब कैसे हुआ? तो चलिए इन्हीं सवालों के जवाब आप सभी को देती हूँ और सुनाती हूँ क्राइम की ये पूरी सच्ची कहानी। इस पूरी घटना की जांच पड़ताल के दौरान पुलिस इन्वेस्टिगेशन में जो कुछ सामने आया था, वो भी बेहद चौंका देने वाला था। दोस्तों, मैं बात कर रही हूँ 18 मई 2023 को नोएडा के shiv nadar university में हुए स्नेहा चौरसिया मर्डर केस के बारे में। स्नेहा चौरसिया kanpur के ओम नगर में रहने वाली लड़की थी, मगर उसने अपना एडमिशन तीन साल पहले ही नोएडा के इस shiv nadar university में करवाया था। घटना के समय स्नेहा बीए थर्ड ईयर की स्टूडेंट थी। यूनिवर्सिटी में 12 मई 2023 को एग्ज़ाम खत्म हो चुके थे और ज़्यादातर छात्रों की छुट्टी हो चुकी थी और सभी अपने अपने घर लौट भी चुके थे। मगर स्नेहा समेत कुछ छात्र अभी भी यूनिवर्सिटी के अंदर ही मौजूद थे, क्योंकि 26 मई को यूनिवर्सिटी में दीक्षांत समारोह का आयोजन होने वाला था और इसी दीक्षांत समारोह की तैयारी के लिए कुछ छात्र अपनी मर्ज़ी से रुक गए थे। स्नेहा चौरसिया के साथ साथ अनुज नाम का एक लड़का भी था, जो तैयारी के सिलसिले में यूनिवर्सिटी में ही रुका हुआ था। अनुज amroha का रहने वाला एक लड़का था और उसने भी कुछ साल पहले ही shiv nadar university में अपना एडमिशन करवाया था।
वो भी स्नेहा की तरह ही बीए थर्ड ईयर का स्टूडेंट था। स्नेहा और अनुज दोनों ही सोशियोलॉजी विषय के साथ अपनी ग्रेजुएशन को पूरा कर रहे थे। जैसा कि मैंने आपको बताया, यूनिवर्सिटी में दीक्षांत समारोह की तैयारियां चल रही थी, तो 18 मई 2023 को भी छात्र तैयारियों में लगे हुए थे। तभी दोपहर के समय स्नेहा और अनुज भी यूनिवर्सिटी के डाइनिंग हॉल के सामने पहुंचते हैं। यहाँ पर दोनों एक दूसरे को देखते ही गले लगा लेते हैं और बातचीत शुरू कर देते हैं। अभी बातचीत शुरू ही हुई थी, दोनों में थोड़ी बहुत बहस होने लगती है और थोड़ी ही देर बहस के बाद फिर से दोनों शांत हो जाते हैं और बातचीत का सिलसिला एक बार फिर से शुरू हो जाता है। इसी बातचीत के दौरान अनुज स्नेहा चौरसिया को गले लगाता है। गले लगाने के बाद अगले ही सेकंड shiv nadar university का पूरा कैंपस गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठता है। जब लोगों का ध्यान आवाज की तरफ जाता है तो लोग देखते हैं कि अभी जिस अनुज ने स्नेहा को गले लगाया था उसके हाथ में पिस्तल थी और जो स्नेहा अभी कुछ चंद सेकंड पहले अनुज की बाहों में थी वो खून से लथपथ जमीन पर पड़ी हुई थी। लोग कुछ समझ पाते, लेकिन उससे पहले ही अनुज बड़े ही आराम से अपने हाथ में पिस्तल को लहलहाते हुए बैग को उठाता है और वहां से निकल जाता है। ये सब कुछ इतनी तेजी से होता है कि कोई भी अनुज को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाता है और एक हत्या करने के बाद बड़े ही आराम से अनुज उस जगह से निकल जाता है। अब लोग भागते हुए जमीन पर गिरी हुई स्नेहा तक पहुंचते हैं। लोग देखते हैं कि स्नेहा के पेट और सीने में दो गोलियां लगी हुई है। तुरंत ही स्नेहा को अस्पताल ले जाने की तैयारियां शुरू हो जाती है, मगर हॉस्पिटल ले जाते ही स्नेहा को मृत घोषित कर दिया जाता है। अभी ये सब कुछ चल ही रहा था कि कुछ ही मिनटों के बाद इसी shiv nadar university में बॉयज हॉस्टल के रूम नंबर 328 से गोली चलने की एक बार फिर से आवाजें आती है। लोग आवाज की तरफ भागते हैं, मगर देखते हैं कि कमरे का दरवाजा अंदर से बंद है। तुरंत ही पुलिस प्रशासन को गोली चलने की जानकारी दी जाती है। मौके पर पुलिस पहुंचकर पुलिस जब कमरे के अंदर जाती है तो देखती है कि रूम के अंदर एक लड़का मृत पड़ा हुआ है और उसके सर में गोली लगी है। ये लड़का कोई और नहीं बल्कि अनुज ही था। अब सामने पड़ी अनुज की लाश को देखते ही समझ आ गया था कि अनुज ने खुद को अपने सिर में गोली मारी है। मतलब पहले अनुज ने sneha chaurasia को सरेआम लोगों के सामने गोली मार दी और फिर अपने कमरे में आकर खुद को गोली मार ली। अब हर किसी के जहन में सिर्फ एक ही सवाल था कि आखिर अनुज ने ऐसा भयानक कदम उठाया तो उठाया क्यों? इस पूरी घटना का सवालों का जो सटीक जवाब दे सकता था वो था अनुज, मगर अनुज भी अब इस दुनिया से जा चुका था और इसी कारण पुलिस के सामने अब एक बहुत ही बड़ी चुनौती थी कि इस घटना की सच्चाई लोगों के सामने लाई कैसे जाए। इसलिए पुलिस वाले अपनी जांच शुरू कर देते हैं। पहले तो दोनों के शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है। पोस्टमार्टम के बाद दोनों के परिवार वालों को शव सौंप दिया जाता है।
पुलिस जांच की शुरुआत करती है अनुज के कमरे से। थोड़ी ही मेहनत के बाद ही पुलिस को अनुज के लैपटॉप में मिल जाता है सबसे बड़ा सबूत। एक्सपर्ट की मदद से अनुज का लैपटॉप खोला जाता है और फिर उसी लैपटॉप की तलाशी ली जाती है। इसी तलाशी के दौरान लैपटॉप में अनुज द्वारा रिकॉर्ड किया गया 23 मिनट का एक वीडियो मिलता है। इस वीडियो से पुलिस को बहुत सारे सवालों के जवाब मिल जाते हैं, क्योंकि ये लड़का
क्योंकि यार ऐसी लड़की ने जब मेरे साथ इतना किया है, उसके साथ मैं मेंटली फिजिकल हर तरीके से टॉर्चर हो रहा हूँ, मैं अपनी मेरी पढ़ाई अफेक्ट हो रही है, मेरी मेंटल हेल्थ अफेक्ट हो रही है, उस चीज़ का उसे कोई पनिशमेंट नहीं मिलना चाहिए। वो ऐसी लोगों के साथ आए, खेले, चली जाए, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़े। मैंने अपनी लाइफ बर्बाद की इसके चक्कर में, इसके लिए सब कुछ किया। लोग कहेंगे अब लाइफ तूने इसके चक्कर में क्यों बर्बाद कर ली, सही कर लेता, मूव ऑन हो जाता। इतना आसान नहीं होता। जब इंसान किसी से कनेक्ट हो जाता है, जब अंदर से कनेक्ट हो जाता है, अंदर से अपना मानने लगता है, तो नहीं हो पाता है मूव ऑन।
अनुज द्वारा इस घटना के कुछ दिन पहले रिकॉर्ड किए गए वीडियो के मुताबिक जब स्नेहा और अनुज नए नए ही इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं, तभी इन दोनों की मुलाकात होती है और वहीं पर इन दोनों की दोस्ती भी होती है। और इसी दोस्ती के दौरान स्नेहा अनुज को बताती है कि वो किसी अंशु नाम के लड़के से प्यार करती थी, मगर अंशु उसे बहुत ज़्यादा परेशान करता है और अब स्नेहा को अंशु के साथ रहने से घुटन महसूस होती है। इसीलिए अंशु के रिलेशनशिप से निकलने के लिए स्नेहा अनुज से मदद मांगती है। अनुज के बयान के मुताबिक वो स्नेहा की ज़िंदगी से अंशु को निकालने में काफ़ी मदद भी करता है। अनुज की इस मदद की वजह से धीरे धीरे स्नेहा अनुज के करीब आने लगती है और इसी कारण उन दोनों की दोस्ती समय के साथ साथ और भी ज़्यादा गहरी हो जाती है, जो एक समय के बाद प्यार में बदल जाती है। अंशु से मिली आज़ादी के कुछ ही समय के बाद स्नेहा अनुज को प्रपोज करती है। अनुज के मुताबिक वो स्नेहा के प्रपोजल को रिजेक्ट कर देता है और रिजेक्ट करते हुए ये भी कहता है कि हम दोनों एक दोस्त के तौर पर ही सही रहेंगे, मगर एक समय के बाद अनुज भी स्नेहा के प्रपोजल को एक्सेप्ट कर ही लेता है और दोनों रिलेशनशिप में आ जाते हैं। अपने द्वारा रिकॉर्ड किए गए वीडियो में अनुज आगे बताता है कि पहले तो शुरुआत में कुछ दिनों तक इन दोनों का रिश्ता बहुत ही अच्छा चलता है, दोनों एक दूसरे को दिलो जान से प्यार करने लगते हैं, मगर बीतते समय के साथ साथ स्नेहा का बर्ताव बदलने लगता है और धीरे धीरे इन दोनों के बीच लड़ाइयाँ होने लगती है। फिर एक समय के बाद स्नेहा अनुज से कहती है कि मुझे अपना कैरियर बनाना है, मेरे कुछ सपने हैं जो मुझे पूरे करने हैं, मगर इस प्यार के चक्कर में मेरे सपने और मेरे घर वाले सभी पीछे छूट रहे हैं, इसलिए इस रिश्ते को खत्म करना चाहती हूँ और अपना पूरा ध्यान पढ़ाई में लगाना चाहती हूँ। अनुज के बयान के मुताबिक स्नेहा के ऐसा कहने पर वो स्नेहा को समझाने की कोशिश करता है, मगर स्नेहा जिद करने लगती है। अनुज कहता है कि ठीक है, हम दोस्त तो बनकर रह सकते हैं ना, मगर स्नेहा दोस्त बनकर रहने को भी मना कर देती है और इस रिश्ते को खत्म कर देती है। अनुज आगे बताता है कि कुछ समय तक तो वो यही समझता रहा कि स्नेहा ने अपने कैरियर में ध्यान देने की वजह से इस रिश्ते को खत्म किया है, मगर एक दिन अनुज स्नेहा के लैपटॉप को एक्सेस कर लेता है और उसके व्हाट्सएप चैट से लेकर कई सारे सीक्रेट मैसेज भी पढ़ लेता है, जिससे उसे पता लगता है कि वास्तव में अब स्नेहा किसी आशुतोष पांडे नाम के लड़के के साथ रिलेशनशिप में आ गई है, इसलिए उसने अनुज के रिश्ते को खत्म कर दिया था। जब अनुज को पता चलता है कि स्नेहा ने किसी दूसरे लड़के के लिए उसे छोड़ा है तो वो अपना आपा खो बैठता है और उसी दिन वो तय कर लेता है कि स्नेहा ने उसे धोखा दिया है और इसी की सजा वो उसे जरूर देगा। इसी के बाद अनुज मौके की तलाश में लगा रहता है और फाइनली 18 मई 2023 को मौका उसे मिल ही जाता है। मौका मिलते ही पहले तो स्नेहा को गले लगाता है और फिर थोड़ी ही देर की नोकझोंक के बाद उसके पेट और सीने में गोली मार देता है। कुछ समय बाद वो अपने हॉस्टल के कमरे में जाकर खुद भी सुसाइड कर लेता है। अनुज ने जो कुछ भी वीडियो में कहा था उसमें कितनी सच्चाई है, इस बात को समझने के लिए पुलिस अपनी जांच आगे बढ़ाती है। कुछ और खुलासे होते हैं। पुलिस की जांच आगे बढ़ती है तो अनुज के दावे से उलट एक नई कहानी सामने आती है। आगे की जांच के मुताबिक ये सच था कि स्नेहा और अनुज की दोस्ती हुई थी, मगर एक समय के बाद अनुज ने स्नेहा को परेशान करना शुरू कर दिया था। स्थिति इतनी गंभीर हो चुकी थी कि मार्च 2023 में आधिकारिक तौर पर ईमेल के जरिए यूनिवर्सिटी प्रशासन के सामने स्नेहा अनुज की शिकायत करते हुए कहती है कि वो मुझे परेशान कर रहा है। स्नेहा की इस शिकायत के बाद अनुज और स्नेहा की काउंसलिंग यूनिवर्सिटी प्रशासन की ओर से करवाई भी जाती है। इसके अलावा यूनिवर्सिटी की ओर से ही तय किया जाता है कि दोनों एक दूसरे से यूनिवर्सिटी के अंदर ना तो मुलाकात करेंगे और ना ही बात करेंगे। मगर दोनों ही यूनिवर्सिटी प्रशासन के इस आदेश को लंबे समय तक नहीं मान पाते हैं और मिलना जुलना तथा बातचीत जारी रखते हैं। इस बारे में जब दूसरे छात्रों से भी बातचीत की जाती है तो कई छात्र गवाही देते हुए कहते हैं कि वास्तव में अनुज स्नेहा के पीछे पड़ गया था, इसी कारण स्नेहा बहुत ज्यादा परेशान रहने लगी थी। तभी उसने यूनिवर्सिटी में अनुज की शिकायत भी की थी, मगर यूनिवर्सिटी से स्नेहा से ये भी रिक्वेस्ट की थी कि अनुज के खिलाफ कोई सख्त कार्रवाई ना की जाए, बल्कि उसे चेतावनी देकर समझाया जाए। स्नेहा की हत्या के बाद स्नेहा के परिवार वाले यूनिवर्सिटी प्रशासन पर आरोप लगाते हैं कि अगर यूनिवर्सिटी प्रशासन ने समय पर कार्यवाही की होती तो आज उनकी बेटी जिंदा होती। मगर यूनिवर्सिटी की ओर से सफाई देते हुए ये कहा जाता है कि स्नेहा ने लिखित कंप्लेंट देने से मना कर दिया था, इसी कारण यूनिवर्सिटी ने अनुज के खिलाफ कोई भी सख्त कार्यवाही नहीं की थी। यूनिवर्सिटी द्वारा जारी इस बयान से स्नेहा के माता-पिता संतुष्ट नहीं होते हैं और वो यूनिवर्सिटी प्रशासन पर कार्यवाही की मांग करने लगते हैं।
और इसी के बाद पुलिस वाले अपनी जांच पूरी करने के बाद स्नेहा चौरसिया के पिता राजकुमार चौरसिया के बयान के मुताबिक अनुज कुमार, यूनिवर्सिटी के कर्मचारी आशुतोष पांडे, करण और स्नेहा चौरसिया के एक्स बॉयफ्रेंड अंशु के खिलाफ धारा 302 और धारा 120 बी के तहत मामले दर्ज कर लेती है। इसी मामले में यूनिवर्सिटी प्रशासन पर भी एफआईआर दर्ज की जाती है। एफआईआर दर्ज करने के अलावा पुलिस इस सवाल के जवाब की तलाश में भी लग जाती है कि आखिर अनुज को पिस्तल मिली कहां से। बहुत ही जल्द पुलिस को इस सवाल का भी जवाब मिल जाता है। दरअसल अनुज के बैंक ट्रांजैक्शन से एक खुलासा होता है कि अनुज ने अप्रैल महीने में एक शख्स को दो बार ऑनलाइन पैसे भेजे थे। जब पुलिस उस शख्स के बारे में जानकारी जुटाती है तो पता चलता है कि अनुज ने एक पिस्तल और पांच कारतूस खरीदे थे। इस खुलासे के बाद अनुज को पिस्तौल उपलब्ध कराने के आरोप में भी तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता है और इनके खिलाफ भी एफआईआर दर्ज की जाती है। फिलहाल इस केस की स्थिति के बारे में बात करूं तो पुलिस ने विभिन्न धाराओं के तहत यूनिवर्सिटी प्रशासन समेत पांच अलग अलग लोगों के ऊपर एफआईआर दर्ज की हुई है और अपनी जांच आगे बढ़ा रही है। अब जांच में जो भी आए, मगर सच्चाई तो यही है कि शायद शक और गलतफहमी की वजह से दो हंसते खेलते परिवार को कभी ना मिटने वाला गम मिल चुका है। दोस्तों, इस वीडियो के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, कमेंट के माध्यम से मुझे जरूर बताइएगा कि क्या अनुज का फैसला सही था या फिर गलत। आपकी हर एक राय, हर एक कमेंट मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा और अगर आप मेरी आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाला बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। हम हर बुधवार और शनिवार रात आठ बजे एक नई सच्ची घटना के साथ आपके सामने प्रस्तुत होते हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और तब तक के लिए सतर्क रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।